दत्या जिले के भांडेर सामुदाइक स्वास्तकेंद्र में एक बड़ी लापरवाही का मामला सामने आया है जहां बिजली नहोने के कारण एक महिला की डिलिवरी तौर्च की रोश्णी में की गई सरकारी अस्पतालों में अव्यवस्थाओं का हाल किसी से छिपा नहीं है लेकिन ऑपरेशन और डिलिवरी के मामलों में लापरवाही जानलेवा है इसके बावजूद दत्या के भांडेर में टौर्च की रोश्णी में डिलिवरी हो रही है मरीजों के क्या हाल होंगे लगा सकते हैं ताजा मामला भांडेर के सामुदाइक स्वास्त केंद्र का है जहां टौर्च की रोश्णी में महिलाओं की डिलिवरी की जा रही है इस दोरान महिला के परिवार बालों ने अस्पताल प्रबंदन पर गंबीर आरोब भी लगाए हैं उन्होंने कहा कि अगर जच्चा बच्चा को कुछ होता है तो इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा सबसे बड़ा सवाल यह है कि बिजली न होने पर अस्पताल में लगे इन्वर्टर और जनरेटर का उपियोग क्यों नहीं किया गया इस मामले का वीडियो वाइरल होने के बाद जब अस्पताल आप देख रहे हैं डखल नियूड